राम राम दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। तो आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही नया नाश्ता और बहुत ही झटपट बन जाएगा। आप इससे बच्चों के टिफ़िन के लिए बना सकते हो और इससे आप स्नैक्स के रूप में भी खा सकते हो। ये चाय के साथ भी बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत ही हेल्दी है, कम चीज़ों में ये बन गया है। जो बेसिक हमारे रसोई में होते हैं, हम उन्हीं चीज़ों से इसे बनाएँगे, बाहर से कुछ लाने की ज़रूरत नहीं है। तो बहुत ही आसान है, वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करिएगा, कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि हम आपके लिए इसी तरीके से आसान आसान वीडियो लाते रहें ताकि आप उसका फ़ायदा उठा सको। तो वीडियो में बने रहिए, चलिए देखते हैं कैसे बनता है ये नाश्ता। बहुत ही हेल्दी है। इसके लिए मैंने ले लिया है ये चार उबला हुआ आलू, इसको हमने छील लिया है। ये मीडियम साइज़ के आलू हैं और इनको हम अब कद्दूकस कर लेंगे। तो हमने इसको मोटे वाले साइज़ से कद्दूकस कर लेना है सारे आलू को। इसी तरीके से हम कद्दूकस कर लेंगे। अब मेरा कद्दूकस हो चुका है, आप देख सकते हो। इधर सारे आलू को मैंने कद्दूकस कर लिया। अब इसमें मैं डालूँगी कुछ सूखे मसाले। स्वाद के अनुसार इसमें मैं नमक डाल दूँगी। इसी में मैं डाल दे रही हूँ आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधा पिंच हल्दी। हल्दी ज़्यादा नहीं लेना है, एक चम्मच का चौथाई मैंने डाला है इसमें और आधा चम्मच सूखी लाल मिर्च पाउडर। और अब इसी में हम ये डाल देंगे कटे हुए, एक मैंने बारीक प्याज काट लिया था, दो चम्मच धनिया और चार हरी मिर्च थी, मैंने बहुत ही बारीक बारीक इसे भी काट लिया है। इसको भी हम इसी में डाल देंगे। ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनने वाली है, आप देखिएगा, और बहुत ही आसान है इसे बनाना। तब इन मसालों को हम एक बार इसमें मिला लेते हैं अच्छे से, इस तरीके से। अब इसमें मैं जो मेन चीज़ है, जो बहुत ही ज़रूरी है इसमें डालना, वो है चावल का आटा। और इसे हम ज़रूर डाल लेंगे इस नाश्ते में, यही इस नाश्ते को और भी टेस्टी बनाएगा। तो इसमें से मैं चावल का, ये चावल का आटा है, तो ये चावल का आटा मैं चार से पाँच चम्मच इसमें डालूँगी, ज़्यादा नहीं डालूँगी, नहीं तो इसका टेस्ट बदल जाएगा। मैंने इसमें पाँच चम्मच ये चावल का आटा डाला है।
और अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे, एक बढ़िया सा डो की तरह इसे तैयार कर देंगे। चावल के आटे से बहुत ही करारा और टेस्टी नाश्ता बनेगा, बहुत ही कुरकुरा होता है। इस स्नैक्स को आप चाय के साथ भी खाओगे, बहुत ही अच्छा लगता है। और आप मेहमान को भी बना के दोगे तो मेहमान बिल्कुल नहीं पहचान पाएंगे कि आपने कैसे बनाया है। वो आपसे इस चीज़ को ज़रूर पूछेंगे, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो ये देखिए आप, मेरा डो बन के तैयार हो चुका है। अब इसको हम ढक के पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए। पाँच मिनट बाद जब मैं इसे देखी तो ये अच्छे से सेट हो चुका था, आप देख सकते हो। तो ये बढ़िया से एकदम सेट हो गया है। अब इसको देखो, ये थोड़ा सा टाइट हो गया है क्योंकि चावल का आटा था तो ये हल्का सा टाइट हुआ है, फिर ठीक भी है, इतना ही रहना चाहिए। और ये मैंने लिया है एक चम्मच तेल, इसको हम हाथ में लगाएंगे। हाथ को ग्रीस करने के बाद ही इसे हम बनाएंगे ताकि हाथ में ये चिपके ना। तो अब इसको हम इस तरीके से गोल गोल पेड़ा बना लेंगे। इस तरीके से आप कोई भी साइज़ आप इसे दे सकते हो। तो हम इसको टिक्की की साइज़ दे रहे हैं। तो इस तरीके से करके हम इसे बना लेंगे। आप अपने हिसाब से कोई भी साइज़ इसमें दे सकते हो, बहुत ही आराम से बन जाएगा। तो इस तरीके से हम एक एक करके सारे टिक्की को बना के तैयार कर लेंगे। मैंने बहुत बड़ा और बहुत छोटा नहीं किया है, मीडियम साइज़ में मैं बना रही हूँ। ये जल्दी से हो जाते हैं। और इसी तरीके से मैंने सारे टिक्की बना के देख लो आप तैयार कर दी हूँ। अब इधर मैंने चढ़ा दिया था पैन गैस पे, और पैन गर्म हो गया था तो मैंने इसमें तेल डाल दिया था, रिफाइन ऑयल। और अब इसमें इसको हम फ्राई कर देंगे इस तरीके से। और एक एक करके हम सारे इसमें डाल देंगे जितना तेल में आ सके। ये बहुत ही अच्छा लगता है। अब इसको हम इसी तरीके से एक मिनट एक तरफ सिक जाने देंगे, तभी इसे पलटेंगे। तो जब तक एक तरफ सिके ना तब तक पलटना नहीं है। अब एक तरफ ये देखिए सिक गया था तो इसको हम पलट दिए हैं इस तरीके से। गैस का फ्लेम बहुत हाई नहीं होना चाहिए, मीडियम ही रखना है ताकि कच्चापन ना हो इसमें। तो इसलिए हमने मीडियम करके रखा है गैस का फ्लेम। और इस तरीके से एक तरफ सेक जाएगा तो दूसरी तरफ हम इसे पलट देंगे और इसी तरीके से अच्छे से सिक जाएगा। आप देख सकते हो ये अच्छे से सिक गया है एकदम बढ़िया से।
अब इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। बहुत ही अच्छा सिक्का है ये। इसी तरीके से इसे सेकना है, ज़्यादा काला भी नहीं करना है। और इसी तरह हम सारे टिक्की को फ्राई करके निकाल लेंगे। सारे टिक्की हमारे फ्राई हो चुके थे, हमने इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लिया है। और आप देख सकते हो कितना टेस्टी लग रहा है, बहुत ही यमी बना है। आप इसे ज़रूर बनाइएगा, एक बार ज़रूर बनाइएगा। इतना ही आसान है कि आप इसके आगे पकौड़ी खाना भूल जाओगे। ये पकौड़ी से भी ज़्यादा टेस्टी बना है, तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा। और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हम आपके लिए इसी तरह आसान आसान वीडियो लाते रहेंगे और आप उसका फ़ायदा ज़रूर उठाइएगा। अब हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।